तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कल होने वाले Smackdown यानी 2 मार्च 2024 को होने वाले Smackdown के एपिसोड के बारे में। तो और क्या क्या चीज़ें wwe ने वहां पर पहले से एडवर्टाइज की हुई हैं, साथ ही साथ क्या क्या चीज़ें वहां पर हो सकती है, तो उन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले चीज की बात करें तो कल हमें Smackdown के एपिसोड में कार्लिटो वर्सेस सैंटोस एस्कोबार का एक स्ट्रीट फाइट मैच भी देखने को मिलेगा, जहां पर हो सकता है हमें यहां पर सैंटोस एस्कोबार कार्लिटो को हराते हुए नजर आए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि रेसलमेनिया में हमें Rey Mysterio versus Santos Escobar का मैच देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में सैंटोस एस्कोबार को थोड़ा सा बिल्ड करने के लिए हो सकता है वो यहाँ पर कार्लिटो को हरा दें। अगली चीज की बात करें गाइस तो वहां पर हमें एक विमेंस टैग टीम मैच भी देखने को मिलेगा, जहां पर एक तरफ होंगी बेली एंड डकोटा काई वर्सेस दूसरी तरफ होने वाली है आस्का एंड कायरी सेन। और यहाँ पर मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये बेली के लिए एक ट्रैप है, क्योंकि डकोटा काई भी मेरे हिसाब से उन्हें काफी जल्द धोखा दे देंगी और हो सकता है इसी मैच में वो यहाँ पर बेली पर टर्न करें और हो सकता है इन सारी चीजों के बाद हमें बेली पर एक काफी ज्यादा ब्रूटल अटैक भी देखने को मिले। और अब डकोटा काई भी मैच के लिए काफी ज्यादा फिट हो चुके हैं, तो ये हमें एक अच्छा खासा टैग टीम मैच भी देखने को मिल सकता है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर बेली को फिर से बिट्रेल मिलने वाला है। अगली चीज की बात करें गाइस तो हमें Smackdown पर रैंडी ऑर्टन भी देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि हमें पता है लोगन पॉल की वजह से वो वहां पर जीत नहीं पाए और ऐसे में अगर उनको वहां पर कोई भी इंजरी नहीं हुई है तो wwe के प्लान यही है कि रेसलमेनिया में लोगन पॉल और रैंडी ऑर्टन का मैच करा दिया जाए। हो सकता है हमें वहां पर कोई मल्टीपल मैन वाला मैच भी देखने को मिले, जहां पर केविन ओवेंस भी ऐड हो जाए। तो रैंडी ऑर्टन का भी हमें Smackdown पर कोई प्रोमो segment देखने को मिल सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि अगर लोगन पॉल वहां पर आते हैं तो वो उन पर अटैक भी करें। हमारी फाइनल चीज की बात करें गाइस तो कल का Smackdown काफी ज्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि वहां पर हमारे पीपल्स चैम्प the rock, साथ ही साथ हमारे हेड ऑफ द टेबल यानी roman reigns पहले से ही अनाउंस्ड है, यानी roman reigns के साथ साथ वहां पर the rock भी आने वाले हैं और bloodline तो वहां पर होगी ही। और ऐसे में पिछली बार जो रॉक ने Smackdown पर आके धमाका मचाया था, अगर वैसे ही वो फिर से कोई बवाल मचाते हैं तो काफी ज्यादा मजा आने वाला है। और रिपोर्ट्स तो ये भी आ रही हैं कि Smackdown पर हमें सेथ रॉलिंस भी देखने को मिलेंगे और अगर सेथ रॉलिंस वहां पर आते हैं तो कोडी रोड्स भी वहां पर जरूर होने वाले हैं। तो ऐसे में इन चारों सुपरस्टार के बीच हमें एक बहुत ही धमाकेदार segment देखने को मिल सकता है और क्या पता यहीं पर इन चारों का एक टैग टीम मैच हमें कंफर्म होता हुआ नजर आ जाए। बाकी कल की Smackdown काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है और अब the rock वैसे भी बैक टू बैक तीन Smackdown के एपिसोड्स में आने वाले हैं, तो ऐसे में मुझे लगता है bloodline की स्टोरी लाइन एक बार फिर से पीक पर जाएगी। बाकी गाइस आपके हिसाब से कल Smackdown पर roman reigns और the rock का क्या segment होने वाला है वो आप प्रेडिक्ट करके कमेंट में बता सकते हैं। साथ साथ ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।